कांग्रेस के नेता पीएल पुनिया इस वक्त मेरे साथ मौजूद है। सर, देखा जाए तो लगातार मायावती से लेकर प्रियंका गांधी की तरफ से भी बयान सामने आ रहे हैं कि जब बात नौकरियों की की जाती है तो फिलहाल नौकरियाँ ख़त्म हो चुकी है, वित्त मंत्री को आकर सामने से बोलना चाहिए, भाजपा को आकर बोलना चाहिए। वहीं अगर सत्ता पक्ष की माने तो उनका साफ तौर पर कहना है कि फ़िलहाल विपक्ष के पास मुद्दे ख़त्म हो चुके हैं।
देखिए, jammukashmir का मुद्दा एनडीए सरकार ने उठाया। लोगों का ये कहना है कि अर्थव्यवस्था की हालत बहुत ख़राब है, नौकरियाँ टूट रही हैं, बेरोज़गारी बढ़ रही है, फैक्ट्रियाँ बंद हो रही हैं, डिमांड ख़त्म है, इन्वेस्टमेंट हो नहीं रहा है, एक्सपोर्ट बंद है। इस सब पे ध्यान हटाने के लिए वो मुद्दा उठाया गया। इस विवाद में मैं नहीं पड़ना चाहता, लेकिन सरकार के अपने आंकड़े हैं। ये 45 साल में सबसे ज़्यादा बेरोज़गारी की दर अभी है और जो जीडीपी ग्रोथ रेट वो भी कम हुई, जो एस्टिमेटेड था 7.2 परसेंट, सेवन पॉइंट थ्री परसेंट, वो 7% के करार कर रहे हैं और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने उसको कहा कि 6.9% तक ही रहेगा। तो जीडीपी ग्रोथ, रुपए की हालत इतनी हो गई, अब लगभग बहत्तर रुपया एक डॉलर के बराबर हो गया। तो ये निरंतर स्थिति खराब होती जा रही है और इस पर सवाल हमारे पार्टी की राष्ट्रीय महासचिव श्रीमती प्रियंका गांधी वाड्रा जी, उन्होंने भी स-, उन्होंने भी सवाल उठाए हैं कि बेरोजगारी है, उसको देखते हुए फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, सरकार इसके ऊपर ध्यान दे।
चलिए सर, ये तो रहा बेरोजगारी का मुद्दा। एक बार jammukashmir का डिस्कशन कर लिया जाए तो फिलहाल आपको क्या लगता है हालात आप लोग कितने वहाँ पे जो है अच्छे मान रहे हैं? क्योंकि सत्ता पक्ष का साफ तौर पर कहना है कि स्थिति पहले से बेहतर है, लेकिन वहीं अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं जो सुदबुदाहट है वो अलग नज़र आ रही है।
देखिए, धारा 370 ख़त्म करने के बाद अब सरकार की तरफ से ये दावा किया जा रहा है कि स्थिति सामान्य हो रही है और उन्होंने कहा कि आज से टेलीफोन सेवा प्रारंभ कर रहे हैं, सोमवार से तो घाटी में स्कूल खुलेंगे और धीरे-धीरे बाकी सेवाएं भी शुरू, शुरू करेंगे।
R9TV से खास बात करने के लिए कैमरा पर्सन राहुल के साथ मैं भावना, R9TV Delhi.